वेल्कम टो माई किचन मैं हूँ शीबा आज मैं अपने किचन में नर्गी सी कोफते बनाने जा रही हूं जिसे बनाना बहुत असान है और आए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन चीजों की जरूरत होगी तो फ्रेंड इसके लिए मैंने सबसे पहले पीमा लिया है या जिसके रोस किया है जिसके मैंने ड्राय रोष्ट कर लिया है और साथ ही मैंने रैड चिली पाउडर, नमक ये मैंने 1 अफ टीस्पून या उससे भी ठोड़ा कम ही लिया है क्यूंकि ए मेरे ग्रेवी में भी ये मसाले जाएंगे और साथ ही ये वन लार्ज अनियन ग्रीन च तो फ्रेंट्स सबसे पहले मैं यह सारे मसाले अपने जार में डाल के इसको पेस लोंगी यह पेस जाएंगे तो उसके बाद मुझे यह कीमा भी यानि कि मिंस भी डाल करके ही और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है ताकि अच्छा सब पेस के बहुत ही स्मूध बन है और अब हम इसमें अपने यह मसाले भी एड कर देंगे यह मेरा वन टेबल स्पून से कुछ जादा है तो मैं थोड़ा कम डालूंगी लगबक वन एफ टेबल स्पून था इतना मैंने चोड़ दिया है अब हम इसको अच्छी तरह हातों से इसको मसल के अच्छी तरह से ए हम ऐसे थोड़ा हाथ में लेंगे और हमें जरूवत पड़ेगी तो हम पानी का भी इस्तिमाल करेंगे यानि की वोटर ऐसे मीशको थोड़ा थोड़ा बढ़ा की एक पूरे हाथ पे हम एक रोटी की तरह से ऐसे बड़ा साम बना लेंगे और अब हम इसमें अपना यह ऐसे एग रखके इसको पूरी तरह से इसको रोल कर देंगे कवर कर देंगे इसको हर तरफ से यह बंध हो जाना चाहिए पूरा रैप हो जाई है कि अगर कहीं से क्रेक कारा हो तो आप इसमें थोड़ा सा इसमें से लेकर उसको आप और सा चिपका सकते हैं यह कहीं से भी खूला ना रहे कहीं से कोई क्राक ना रहे इसको अच्छी पानी कभी लगा कि इसको कर सकते हैं देखिए इतना बढ़िया यह बन गया है तो इसी तरह से हमें बाकी के भी बना लेने है तो देखिए प्रेंट्स मैंने रखा है डी फ्राइ करने के लिए और मेरी कोफते भी बिल्कुल बन के तयार है इन्हें अब हम एककर के इसमें डाल देंगे और इसको सब तरफ से गोड़न ब्राउन होने तक इसको तल लेंगे इसको फ्राइ कर लेंगे एक साइच से हो जाएगा तो हम इसे ही तर्ण कर देंगे दूशन साइच से कर देके लिए देखिए मेरे तमाम कोफते बढ़िया बन के तयार हो गए है अब हम नेक्स में इसकी ग्रिवी बनाएंगे तो देखिए फ्रेंट्स बैन मैंने रख दिया है अपना करी के लिए और इसमें मैंने ऑईल भी ले लिया है और यह मैं मेथी दाना वन पिंच डालूंगी इसे क्रैक होने देंगे उसके बाद फिर हम नेक्स टेप करेंगे अब यह मैंने हाफ कप लिया है अब यह थोड़ा थोड़ा क्रैक हो गया है अब हम इसमें अपना अनियन डाल देंगे अब हम इसमें जिंजर और गार्लिक पेस्ट वन एंड हाफ डाल देंगे इसको भी हम तो मिनिट ऐसे ही भून लेंगे मसाले को ताकि इसकी स्मेल निकल जाए इसका कच्छा पन निकल जाए अब हम इसमें रैडड चिली पाॉडर राफ टीश्पून हल्दी राफ टीश्पून नमक वण टीश्पून धनिया पाॉडर राफ टीश्पून हम डाल देंगे तो फेंज अब हम इसमें अपना यह टोमेटो प्योरी डाल देंगे यह हमने टू बिग साइज टोमेटो लिये हैं अब हम इस मसाले को बहुत अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि इसका रॉब पैंच अब निकल जाए इसका अच्छी तरह से मसाले भून जाएं जितना अच्छा मसाला भूनेगा टेस्ट उतना ही अच्छा होगा अच्छा आंधो ही मसाला ब्हून भूल गया है इसमे अपना य인데 no है अध ski i.o इसमें यह एक अधर्सी में है कि अधिया स्लो रखेंगे देखें बहुत बढ़िया मसाला मेरा धुन गया और अब मैं इसमें वाटर एड़ करूंगी लटफग वन ग्लास वाटर मैंने इसमें आड़ किया है लेकिन मैं इसमें थोड़ा वाटर और एड़ करूंगी हाफ ग्लास और समय लीचे वन एन हाफ ग्लास मैंने इसमें वाटर एड़ किया है अब हम इसको थोड़ा पकने देंगे और इसी में ही हम अपने कोफते भी लगा देंगे इसको हम पहले अच्छे से पंग जाने देंगे करी बन के तियार हो रही है और अब हम इसमें अपना कसूरी मेथी भी डाल देंगे और हमारा यह गरम मसाला पाउडर यह भी हम इसमें डाल देंगे यह हमारे कोफते जो कि हमने नाइफ से बीज से कट कर दिये हैं और अब हम चाहे तो इसी में ही हम डाल सकते हैं और यह पक चुके हैं और चाहे तो आप डिश आउट करेंगे तो आप ग्रेवी के साथ में फिर उपर से यह रख सकते हैं तो देखी फ्रेंड्स मैंने इसके अंदर अपने कोफते डाल दिये हैं और यह डाल किया अब इसको लगभग 10 मिनिट मैंने इसको कुप कर लिया है ताकि अंदर तक के अच्छे से पाख जाए तो उसके बाद फिर हम इसे डिश आउट करेंगे तो देखी बेंड्स बहुत मज़ेदार बहुत खुबसूरत देखने में यह टिश तयार हुई है तो आप इसे जरूर ट्राइए करें और अपने कमेंट्स मुझे जरूर भेजें और मेरी यह वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब करना ना को खवे ब करम में में जरूर भेजेंगा हुई है तो कि तो आपको एंप बॉट पॉिदी लाग्या हुई है तो आपको झाफ शेवे तो रही तो